Hello friends, welcome to my channel. चलिए आज बनाते हैं नवरात्र के व्रत के उपलक्ष्य में कुछ चटपटा सा, कुछ टेस्टी सा, काफ़ी कम तेल में। इसको बनाने के लिए मैंने उबले हुए आलू लिए, चार से पाँच उबले आलू लिए हैं। उसी के साथ यहाँ मैंने साबूदाना लिया है, उसको भी मैंने कम से कम एक घंटे के लिए भिगो करके पानी में डाल के भिगो के रखा था। उसको और थोड़ा चटपटा बनाने के लिए यहाँ मैंने आधा कटोरी मूँगफली लिया है। उसी के साथ यहाँ पे मैंने हरी धनिया है, एक हरी मिर्ची है। हरी धनिया, मूँगफली और हरी मिर्ची को हम साथ में डाल करके बिना पानी ही ऐड किए हुए इसको ग्राइंड कर लेंगे, जिसमें कि इसमें और भी टेस्ट आए। खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है ये। आप इसे व्रत में बना के खा सकते हैं, आप चाहें तो वैसे भी बना के खा सकते हैं। अगर आप नमक खाते हो तो ये डिश आपके लिए। ये देखिए ना, फाइन पेस्ट बना लिया यहाँ पे मूँगफली का। उसको मैंने एक बाउल में निकाल लिया है। अब उसमें थोड़ा नमक ऐड करेंगे। नमक यहाँ पे मैंने सेंधा नमक ऐड किया है। आप बिना व्रत के बना रहे हैं तो आप नॉर्मल नमक भी ऐड कर सकते हैं, प्लेन नमक। उसी के साथ यहाँ मैंने काली मिर्च और भुना हुआ जीरा का पाउडर बना के रखा था पहले से। काली मिर्च और भुने हुए जीरे को रोस्ट करके उसके बाद उसको ग्राइंड कर लिया था। उसी के साथ यहाँ पे हम डालेंगे साबूदाना जो मैंने एक घंटे के लिए भिगो के रखा था, वो काफ़ी फूल गया है। फूलने पे ये डबल हो जाता है। उसके साथ यहाँ उबले हुए आलू हम ऐड कर देंगे इसमें। इन सारी चीज़ों को अच्छे से हाथों की सहायता से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब जो सब्ज़ी खाते हो व्रत में उसको भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। इन सारी चीज़ों को आलू को हम हाथों से अच्छे से फोड़ लेंगे, छोटे छोटे पीसेस में तोड़ लेंगे हम इसको। साबूदाना और मूंगफली के मिक्सचर में इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हाथों की सहायता से थोड़ा प्रेस करते हुए अच्छी चीज़ें, सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उम्मीद करती हूँ कि आपकी मेरी रेसिपी अच्छी लगेगी। अच्छी लगे तो प्लीज़ शेयर करना, लाइक करना ना भूलें। एक नई रेसिपी के लिए यहाँ पे हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें।
जिससे कि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिलती रहे। यहाँ पे देखिए सारी चीज़ों को अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है। और हाथों में थोड़ा सा मैंने मूंगफली का तेल लगा लिया, आप चाहें तो घी भी लगा सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे छोटे छोटे बॉल्स हम बना के तैयार कर लेंगे। यहाँ पे हम पानी आराम साचा हम इसको बना रहे हैं। छोटे छोटे बॉल्स बना करके हम इसको तैयार कर लेंगे। आप पानी हम साचा में ना बनाना चाहें तो उसको बॉल्स बनाकर हल्का सा हाथों से चिपटा करके भी बना सकते हैं। ठीक है अनुमा? देखिए छोटे छोटे बॉल्स बना के यहाँ तैयार कर लिया है मैंने। उसी साथ यहाँ पे मैंने पानी हम साचा लिया है। तो सारी साचा में यहाँ थोड़े थोड़े करके मूंगफली का तेल ऐड कर देंगे। आप चाहें तो उसकी जगह घी भी ऐड कर सकते हैं। उसके बाद जो बॉल्स बना के तैयार किए थे, उसमें हम डाल देंगे। पैन को पहले हम अच्छे से गर्म कर लेंगे। पानी हम साचे को हम अच्छे से पहले गर्म कर लेंगे। उसके बाद ही हम थोड़ा सा मूंगफली का तेल थोड़ा सा थोड़ा थोड़ा ऐड कर सारी बॉल्स में डाल देंगे हम। उसके हम गैस का फ्लेम थोड़ा लो करके थोड़ा इसको सुनहरा होने तक अच्छे से सेक लेंगे। आप चाहें तो इसको डीप फ्राई भी कर सकते हैं। उसका थोड़ा सा हम इसको ढक देंगे, कम से कम पाँच मिनट तक इसको ढक करके पका लेंगे। इसमें हम गैस का फ्लेम थोड़ा लो किए रहेंगे। अब देख सकते हैं कि एक साइड में हल्का सा गोल्डन ब्राउन हो गया है। उसको फिर पलट करके दोनों साइड में अच्छे से हम गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से सेक लेंगे इसको। किसी भी नुकीली चीज़ से हम यहाँ पे चम्मच से या किसी भी नुकीली चीज़ से हल्का सा पलटते हुए दोनों साइड में अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक इसको हम अच्छे से सेक लेंगे। ये खाने में बहुत टेस्टी लगता है आपको गर्मा गर्म चाय के साथ या नींबू के शरबत के साथ आप इसको खाएँ, बहुत ही पसंद आएगा आपको। पलट कर मैंने दूसरी साइड में भी सेक लिया, देखिए हल्का सा ही गोल्डन ब्राउन हो गया है।
दोनों साइड में हल्का सा करते हुए इसको हम सेक लेंगे। काफ़ी कम टाइम में ये बन के तैयार हो जाते हैं। जब भी आपको कुछ चटपटा खाने का मन हो तो आप इस तरह बना सकते हैं, बिना व्रत के भी आप इसे बना सकते हैं। उसी के साथ यहाँ पे हरे धनिया की चटनी के साथ इसको सर्व करिए। हरे धनिया की चटनी बनाने के लिए मैंने हरे धनिया लिया है, एक टमाटर डाला है, नींबू है, यहाँ पे मैंने सेंधा नमक का यूज़ किया है। इन सारी चीज़ों को जीरा और हरी मिर्ची डाल के ग्राइंड कर लिया है। ये देखिए हमारे क्रिस्पी साबूदाने के पानी बन के तैयार हो गया है। आप इसको हरे धनिया के साथ एंजॉय कर सकते हैं। उम्मीद है कि आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगेगी। ऊपर से देखिए क्रिस्पी है, अंदर से सॉफ्ट है। ये तोड़ के दिखा रही हूँ मैं। ये देखिए अभी काफ़ी गर्म है ये। Thank you for watching and goodbye.